इंटेग्यूमेंट्स मतलब ऐसी कवरिंग, कवरिंग क्या है, कवरिंग, वो कवर करके रखी है किसको, उसको, किसको, उसको सर, अरे किसको, एग सेल को। अच्छा
अरे कहना क्या चाहते हो?
जब रेलवे स्टेशन जाते हैं तो नहीं बोलते कि भाई फलानी ट्रेन है, इस स्टेशन से इस स्टेशन जाएगी, वैसे ही पोलन ग्रेन है। अच्छा समझ लो, स्टिग्मा के रास्ते स्टाइल से होते हुए कहाँ पे जाएगा? ओवरी में। ओवरी में किसके पास जाएगा? माइक्रोपाइलर एंड से। देखो ओवरी में जैसे ही चला गया तो ये माइक्रोपाइलर एंड से, कौन से माइक्रोपाइलर एंड से? सिनर्जिड से होते हुए एग सेल के पास चला जाएगा।
हाँ भाई, कैसे हो सब? सब बढ़िया सबके जीवन में? बाबा आज किसको लेके आए, ANGIOSPERM को। अरे परेशान नहीं हो, Plant kingdom वाला चल रहा था ना, हाँ Gymnosperm तक पढ़ा दिया था, हाँ सर पढ़ा था, तो वैसे तो वो चैप्टर वहीं खत्म हो गया, लेकिन ANGIOSPERM भी आपको बता दे रहे हैं। इससे क्या होगा ना, क्लास ट्वेल्थ से मैं थोड़ा सा लिंक भी कर दूंगा, जो अपन क्लास ट्वेल्थ में पढ़ते हैं ना रिप्रोडक्शन इन फ्लावरिंग प्लांट्स, तो वहाँ से थोड़ा सा लिंक हो जाएगा, आपके सवाल बन जाएंगे नीट में, क्लास ट्वेल्थ के भी सवाल बन जाएंगे और क्लास इलेवंथ के भी। बहुत सिंपल सी छोटी मोटी सी चीज़ है, छोटी मोटी टाइप का ही है ANGIOSPERM. अब देखो हो क्या रहा था, धीरे धीरे एवोल्यूशन हो रहा था सर। हाँ हमने एल्गी पढ़ी, ब्रायोफाइट पढ़ा, टेरिडोफाइट पढ़ा, Gymnosperm भी पढ़ा सर, और अब कौन सा है, ANGIOSPERM. हमने ये चीज़ देखी थी बाबा Gymnosperm तक कि इसमें है ना फ्लावरिंग नहीं हो रही थी, मतलब जो प्लांट्स थे उनमें फ्लावरिंग नहीं हो रही थी, मतलब सर फूल नहीं निकल रहे थे, समझ रहे हो, मेन चीज़ की थी फूल की। अच्छा अब फूल जरूरी है, क्यों जरूरी है, तभी तो बाबा फरवरी में अपना काम बनेगा,
ओ भाई,
समझ रहे हो। हाँ तो फूल की आवश्यकता थी, मतलब फ्लू, फूल, फ्रूट और ये सब चीज़ों की आवश्यकता थी, इसलिए कौन, मतलब जो नेचर था उन्होंने एवोल्यूशन किया किसका, ANGIOSPERM प्लांट्स का। ठीक है भाई साहब, इनको अपन और क्या बोलते हैं, फ्लावरिंग प्लांट्स। इस वीडियो में अपन ANGIOSPERM को देखेंगे, लाइफ साइकिल और क्या क्या इसमें चीज़ें हमें याद रखनी है, पूरी इन डिटेल आपको प्राप्त हो जाएंगी। तो बस आपको क्या करना है, वीडियो देखने का है वीडियो। अच्छा आ जाओ, तो ANGIOSPERM है क्या, फ्लावरिंग प्लांट्स है सर, अभी तो बताया। अरे बाबू और भी तो हैं। तो भैया जो ANGIOSPERM है ना, इसकी बहुत बढ़िया दिल से डाइवर्सिटी है, मतलब लार्ज ग्रुप ऑफ प्लांट्स, बहुत सारे, समझ रहे हो, अनंत, समझ रहे हो, और हर जगह मिलने देखने को मिलते हैं, क्योंकि अभी नेचर में क्या चल रहा है, ANGIOSPERM ही तो चल रहा है। अच्छा पहले बताया भी था कि भाई इवोल्यूशन हो रहा था, इनने बोला ANGIOSPERM सही है, क्यों, इसमें अपने को सीड हैबिट भी मिल रही है, हाँ और क्या मिल रहा है, बढ़िया एंडोस्पर्म भी मिल रहा है। हाँ सर सही कह रहे हो, और क्या हो रहा है, और सर बहुत सी चीज़ें हो रही हैं, अभी बताएंगे आगे चलते चलते। अच्छा और ये हर जगह देखने को मिल जाते हैं ANGIOSPERM प्लांट्स के। ठीक है, अब सुनो, हमें जो जो चीज़, चीज़ें याद रखनी है वो मैं आपको बता दे रहा, आपसे पू-, आपके क्वेश्चंस बन जाएंगे और आपको दिमाग में सेट भी हो जाएगा कॉन्सेप्ट। देखो हमारे पास इसमें देखो वही मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन तो पता ही रहे थे, हर मतलब हर किंगडम में बताया। तो ऐसे ही ANGIOSPERM में सुनो, जो मेल सेक्स ऑर्गन होता है, हाँ उसको अपन क्या बोलते हैं, स्टेमन। ये दसवीं में भी तुमने पढ़ा है और ट्वेल्थ वाले बालक जो है ट्वेल्थ में भी पढ़े हैं, हाँ तो इतना कोई ज़्यादा हाई फाई चीज़ नहीं है। अब स्टेमन मतलब क्या, इसमें कौन कौन आ जाएगा, एंथर और फिलामेंट। हाँ सर, अब एंथर के अंदर क्या प्रेजेंट होते थे, वो सर पोलन ग्रेन होते थे। अब क्लास ट्वेल्थ में आप लोग पढ़ोगे कितने होते थे, टेट्रास्पोरेंजिएट। टेट्रास्पोरेंजिएट मतलब एक एंथर के अंदर चार स्पोरेंजिया होती हैं, जो क्या बनाएंगी, पोलन ग्रेन। अच्छा, और ये होता है डाइथीकस। डाइथीकस मतलब ये जो एंथर है ना, ये एंथर, इसको ये थीका, ये क्या करता है, डिवाइड करता है दो लोब्स में, कह लो, मतलब दो ऐसे छोटे छोटे से गैप्स में, इसको बोलते हैं डाइथीकस। अच्छा क्लास ट्वेल्थ में पढ़ोगे, लेकिन आपको इन नाम से, ये जो टर्म है, इनको प्रोनाउंस करना सिखाना जरूरी है ना बाबा। हाँ
कोई सेंस है इस बात की?
फिर बाबा अपने पास मेन चीज़ को है फीमेल सेक्स ऑर्गन, क्योंकि हर जगह काम इन्हीं का काम है भैया मेन, यही तो किसको एग को संभाल के रखी है, फिर सीड की हैबिट करवाएंगी तो इसको भैया थोड़ा इंपॉर्टेंट है। कौन? फीमेल सेक्स ऑर्गन। क्या बोलते हैं? कार्पेल या पिस्टल। अब भैया ये पिस्टल वो पबजी वाली पिस्टल नहीं है, समझ रहे हो?
अबे साले जब।
रहो <laughs> ये इसको नाम दिया पिस्टल नहीं पिस्टल, ठीक है, कार्पेल या फिर पिस्टल, ठीक है। अब सुनो, हमारे पास ये तुमने स्ट्रक्चर तो सबको पता ही होगा। क्या सर? कुछ नहीं, वो ओवरी होती थी सर, कैसी होती थी ये सर? ऊपर स्टिग्मा, हाँ, जिसके ऊपर कौन आता था? पोलन ग्रेन। हाँ सर, पोलन ग्रेन से लैंड करेगा किसके ऊपर? स्टिग्मा के ऊपर। स्टिग्मा के ऊपर क्या होता था? ग्लूकोज, शुक्रोज होता था, शुगर। क्या होती थी? शुगर, जिसको वो खाएगा कौन? पोलन ग्रेन, जिससे क्या बनेगी? पोलन ट्यूब। और पोलन ट्यूब कहाँ जाएगी? ये क्या है? स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी। पहले बता दूँ कंपोनेंट क्या क्या है। हाँ, तो पोलन ट्यूब कहाँ जाएगी? ये ओवरी के अंदर। ओवरी के अंदर क्या है? अरे भाई साहब वहीं तो एक सेल बचा हुआ है, मतलब बचा के रखी है कौन? फीमेल गैमेटोफाइट, मतलब फीमेल सेक्स ऑर्गन। अच्छा, तो अब फीमेल सेक्स ऑर्गन में कौन कौन से पार्ट हैं? स्टिग्मा, हाँ सर। और ये तो सर मुझे बताने की आवश्यकता है नहीं स्टाइल, क्योंकि ये तो सभी के अंदर आजकल स्टाइल है। हाँ ठीक है, तो स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी, ठीक है। अब सुनो, ओवरी के अंदर जब धीरे धीरे अपन लोग डेवलपमेंट देखेंगे ना, ओवरी के अंदर क्या बनता है? ओव्यूल। क्या बनता है? ओव्यूल। तो उसमें हमें क्या देखने को मिलेगा? Seven celled and eight nucleated structure. बाबा ये नीट का सवाल है कि अभी वैसे आप लोग देखना, मैं अभी कोई कोई सोच रहा होगा ये कब बाबू इसने बता दिया सेवन सेल्ड और एट न्यूक्लियस का है जी। अरे बताएंगे, टेंशन नहीं लेना। जब हम लोग अंदर देखेंगे ना ओवरी के अंदर जब ओव्यूल, हाँ ओव्यूल मतलब वो इंटेग्यूमेंटेड मेगा स्पोरेंजिया, ये सर इतने भारी भारी नाम ले रहा है, अरे परेशान मत हो, बिल्कुल परेशान मत हो, अभी बताऊंगा ओव्यूल के बारे में। तो हमें अंदर क्या दिखेगा? ओव्यूल। अच्छा, ओव्यूल में क्या होता है बाबा? यहाँ पे होती हैं सेल्स। कौन सी सेल्स होती हैं सर? अरे एक ये एक सेल होती है, हाँ, और दो तो होती हैं सिनर्जिड्स, और ऊपर होती हैं तीन एंटीपोडल सेल्स, और बीच में होता है ये पोलर न्यूक्लियाई। अच्छा सर इतना कुछ होता है, और क्या बाबा। अच्छा फिर ये जो पोलन ट्यूब आई है, हम्म, ये कहाँ जाएगी? एग सेल के पास। अच्छा अच्छा अच्छा, अभी परेशान मत हो, सिर्फ समझ लो बेस बनाना है, क्या बनाना है? बेस, ठीक है। अब सुनो, एंजियोस्पर्म भैया इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, एनसीईआरटी की लाइन है ये। एंजियोस्पर्म जो है हमें खाना भी देती है, मतलब फ्रूट भी देती है, हाँ, और फ्यूल की तरह भी इस्तेमाल की जाती है, और मेडिसिन में इसका सबसे ज़्यादा योगदान है। किसका? एंजियोस्पर्म का। और मतलब बहुत सारे अदर प्रोडक्ट्स हमें दे देती है। कौन? एंजियोस्पर्म प्लांट्स, मतलब जो एंजियोस्पर्म के प्लांट हैं उनसे हमें ये सब चीज़ें प्राप्त हो जाती हैं, ठीक है। अब बात आती है स्ट्रक्चर ऑफ ओव्यूल, जो मैं अभी बता रहा था। <laughs> देखो स्ट्रक्चर ऑफ ओव्यूल, आपको पता अगर कोई अच्छा सवाल बनाना चाहता है, वैसे बना बनाएंगे भी, कोई नीट में देख ही रहे हो कैसे कंपटीशन बढ़ता जा रहा है। हाँ, तो ओव्यूल को हम लोग और क्या बोलते हैं? इंटेग्यूमेंटेड मेगा स्पोरेंजिया, ये दिमाग में बैठा लो। अच्छा, इंटेग्यूमेंटेड मेगा स्पोरेंजिया, देखो मेगा स्पोरेंजिया मतलब क्या? अंदर कौन बैठा है? एक्सेल। एक्सेल मतलब समझ लो फीमेल गैमेटोफाइट। हाँ सर ठीक है, एक्सेल बैठी हुई है। और इंटेग्यूमेंटेड मतलब क्या? बहुत सारी इंटेग्यूमेंट्स, इंटेग्यूमेंट्स मतलब ऐसी कवरिंग, कवरिंग क्या है? कवरिंग, वो कवर करके रखी है किसको? उसको, किसको? उसको सर, अरे किसको? एक्सेल को।
अरे कहना क्या चाहते हो?
अच्छा किसको, उसको नहीं, एग सेल को कवर करके रखी ताकि भैया प्रोटेक्शन एकदम जेड प्लस सिक्योरिटी देती हैं किसको, एग सेल को। अच्छा अब ये तुम्हें क्या लग रहा है सर? ये हमको है जो सर हाँ, घोड़े का पैर लग रहा है। अरे अरे नहीं यार <laughs> ये क्या है, ओव्यूल का स्ट्रक्चर है। हमने जिम्नोस्पर्म देखा था, हाँ सर देखा तो था, उसमें कैसा था, कैसा था सर? ऑर्थोट्रोपस ओव्यूल था। ऑर्थोट्रोपस मतलब इसको सीधा कर दिया। मैंने वहाँ बताया भी था जिम्नोस्पर्म में कि जिम्नोस्पर्म का जो ओव्यूल होता है वो कैसा होता है, ऑर्थोट्रोपस मतलब सीधा। और एंजियोस्पर्म में अपन के देखेंगे, अब जो अभी अपन देख रहे हैं एंजियोस्पर्म में, इसमें कैसा है, सुल्टा, सुल्टा अरे उल्टा <laughs> इसको बोलते हैं एनाट्रोपस ओव्यूल। क्या बोलते हैं, एनाट्रोपस ओव्यूल। अच्छा आपको यहाँ से तीन चीज़ें लेके जानी है क्लास ट्वेल्थ में, तो मैं पहले ही बता दे रहा बाबा। देखो जो ये वाला एंड होता है हमारा, ये वाला सर मतलब अरे ये हमारा ओव्यूल है, एनाट्रोपस ओव्यूल, हाँ सर, जहाँ पे एंटीपोडल सेल्स होती है ना, हाँ यहाँ ये वाला जो रीजन होता है इसको अपन बोलते हैं चला जा एंड। अच्छा सर किसको भेजना है, आप बोले ना सर चला जा, अरे <laughs> वैसा वाला चला जा नहीं, चला जा एंड, इस एंड को क्या बोलते हैं, चला जा एंड। और यहाँ से देखो सवाल पूछ सकता है कि जिस पॉइंट से पॉलन ग्रेन, हाँ मतलब जो पॉलन ट्यूब के थ्रू उसमें मेल गैमेट हैं, हाँ सर, वो जब, अ, जाएंगे तो वो कौन से रीजन से जाते हैं, एक्सेल की तरफ, माइक्रोपाइलर रीजन की तरफ से। ये जो नीचू की तरफ है ना ये वाला रीजन भाई साहब, ये वाला जो रीजन है इसको अपन क्या बोलते हैं, माइक्रोपाइलर एंड या फिर माइक्रोपाइलर रीजन। ठीक है, सिंपल सी चीज़ थी। अब सुनो, अब हमारे पास मैं बता रहा हूँ क्या सेवन सेल्ड और एट न्यूक्लिएटेड स्ट्रक्चर के बारे में, मतलब ओव्यूल के बारे में अपन बात कर रहे हैं। देखो पहले तो ये चीज़ आपके दिमाग में बैठ जानी चाहिए कि भैया जो फीमेल वो है कौन है <laughs> मतलब ओवरी के अंदर जो ओव्यूल है, हाँ वो कैसा है, seven celled and eight nucleated structure, seven celled and eight nucleated structure. मतलब नीट का ये जाना माना सवाल है, आप लोग पी वाई क्यूज देखोगे मिलेंगे, कहाँ मिलेंगे, क्लास ट्वेल्थ में, समझ लो क्लास ट्वेल्थ से भी लिंक करना है मेरे को इसलिए, ठीक है, क्योंकि अब फिर तो ट्वेल्थ में ही पढ़ाऊँ इलेवंथ में ही पढ़ाऊँ तो मज़ा नहीं आएगा ना, वैसे ट्वेल्थ में तो और डिटेल में चलेंगे अपन, ठीक। अब सुनो, सेवन सेल्ड और एट न्यूक्लिएटेड कैसे सर, देखो इसमें जो है चला जा एंड की तरफ होती हैं तीन तो सेल जिनको अपन बोलते हैं एंटीपोडल सेल्स। क्या बोलते हैं, एंटीपोडल सेल। ये कितनी होती हैं, तीन, हाँ सर तीन सेल हो गई। ऐसे ही नीचू की तरफ, नीचू की तरफ ये देखो ये होती हैं दो सिनर्जिड्स, ये दिख रही हैं छोटी छोटी सी सिनर्जिड्स, और ये होता है हमारा एग, मतलब ये मेन जिसको जेड्स प्लस सिक्योरिटी हमने दी हुई है, कौन है एग। तो बाबा तीन ऊपर और तीन नीचे कितनी हो गई, छः सेल, हाँ सर छः सेल हो गई। एक होती है ये सेंट्रल सेल, ये क्या है, सेंट्रल सेल होती है, अच्छा सेंट्रल सेल, उसके अंदर होता है दो न्यूक्लियस, कितना, दो न्यूक्लियस, इसको अपन बोलते हैं पोलर न्यूक्लियाई। क्या बोलते हैं, पोलर न्यूक्लियाई। अभी डबल फर्टिलाइजेशन पढ़ाऊंगा, हाँ उसमें बताऊंगा कि डबल फर्टिलाइजेशन का मतलब क्या है, रियल मीनिंग क्या है उसका, अच्छा समझ रहे हो, हाँ तो पोलर न्यूक्लियाई। तो देखो अब तुम इसकी सेल कितनी हो गई, तीन और तीन छः, और सर एक हो गई सात, हमने सर गणित पढ़ी है इतना तो हमें पता है, हाँ तो सेवन सेल हो गई और एट न्यूक्लियस, एट न्यूक्लियस कैसे सर, अरे तीन तीन छः, छः तो न्यूक्लियस यही है और दो इसमें किसमें, सेंट्रल सेल में। तो seven cell and eight nuclear structure किसमें देखने को मिलता है, एंजियोस्पर्म के ओव्यूल में। एंजियोस्पर्म का ओव्यूल कैसा होता है, एनाट्रोपस।
लिख भी दिए हैं, एनाट्रोपस होता है ओव्यूल। अच्छा, और जिम्नोस्पर्म में कैसा मिलता था? ऑर्थोट्रोपस मिलता था सर। ऑर्थोट्रोपस मतलब सीधा, इसको सीधा कर दो, समझ रहे हो? हाँ, ये वाला ऊपर हो जाएगा माइक्रोपाइला, माइक्रोपाइल वाला रीजन, और चलाजा वाला नीचे हो जाएगा। अच्छा, और एंजियोस्पर्म में उल्टा हो जाएगा, सिंपल थी ना। हाँ, अब सुनो, अब होता क्या है, अब थोड़ा सा अपन इसको डेप्थ में लेके चलें, डेप्थ में लेके चलें मतलब थोड़ा और, मतलब समझ लो, और थोड़ा मजा करें। अब तो एक चीज़ तो समझ में आई ना, कैसी, कि ये जो ओव्यूल है, हाँ ये जो ओव्यूल अपन ने बनाया ये ओवरी के अंदर ही बना था। नहीं कोई भैया हो कि ए भैया परेशान तो नहीं हो ना, ये जो मैंने बनाया है स्ट्रक्चर, ये अपनी वो हो गई फीमेल की वो ओवरी, हाँ उसके अंदर बना है कौन, ओव्यूल। तो भैया ऊपर से कौन आया, पोलन ग्रेन। हाँ सर, अब थोड़ा सा इमेजिन करना, ये अपना क्या आया, पोलन ग्रेन। ठीक है सर, पोलन ग्रेन स्टिग्मा पे आया, हाँ बढ़िया से उसने शुगर खाई, हाँ शुगर खाई मतलब वही समझ लो, खाना पीना खाया, मोटा तगड़ा हो गया, जिससे क्या हुआ, उसमें स्वेलिंग आ गई। स्वेलिंग आई तो उससे क्या निकली, पोलन ट्यूब। हाँ सर, पोलन ट्यूब निकली। एक बार नीट में सवाल पूछा था कि भैया बोरॉन और कैल्शियम की आवश्यकता होती है किसके लिए, पोलन ट्यूब के जर्मिनेशन के लिए। अच्छा, एक बार नीट में सवाल पूछा था, पोलन ट्यूब अगर हमें बनाना है तो कौन कौन से वहाँ पे वो होने चाहिए, micro micro element, micro nutrients या फिर मैक्रो न्यूट्रिएंट्स, बोरॉन और कैल्शियम। ठीक है, बका से याद रख लेना। ठीक है, पोलन ट्यूब जर्मिनेशन के लिए बका, ठीक है, बोरॉन और कैल्शियम। ठीक है, तो स्टिग्मा पे कौन है, शुगर है, और मतलब ये बोरोन, कैल्शियम, नाइट्रोजन, ये सब चीज़ें हैं, उसको खाएगा कौन, खाएगा पोलन। ये जो पोलन आया वो खाएगा, जिससे बनेगी pollen tube. Pollen tube style से होते हुए, अब देखो ट्रेन का अपन लोग नहीं जब रेलवे स्टेशन जाते हैं तो नहीं बोलते कि भाई फलानी ट्रेन है इस स्टेशन से इस स्टेशन जाएगी, वैसे ही पोलन ग्रेन है। अच्छा समझ लो, स्टिग्मा के रास्ते स्टाइल से होते हुए कहाँ पे जाएगा, ओवरी में। ओवरी में किसके पास जाएगा, माइक्रोपाइलर एंड से। देखो ओवरी में जैसे ही चला गया तो ये माइक्रोपाइलर एंड से, कौन से माइक्रोपाइलर एंड से, सिनर्जिड से होते हुए एग सेल के पास चला जाएगा। किसके पास, एग सेल के पास। अब सुनो, अब कोई कोई सवाल मेरे से पूछेगा कि भाई साहब ऐसा भी तो हो सकता है, कैसा हो सकता है कि भाई साहब पोलन ट्यूब आई, हाँ वो बेचारी सिनर्जिड तक नहीं जा पाई, मतलब ये जो फिली सिनर्जिड्स हैं नीचे वाली सेल जो, जो गाइड करेंगी हमारे पोलन ट्यूब को कि भैया इतने हैं एग सेल, आओ इतने आओ, तुम तो डोलो नहीं, तो कैसे करेंगी, तो यहाँ पे होता है कौन, फिलीफॉर्म एपरेटस। याद रखना भैया, ये भी इंपॉर्टेंट है। अच्छा, तो क्या है फिलीफॉर्म एपरेटस, आप लोग पी वाई क्यू देखोगे ना आपके सवाल पूरे क्लियर हो जाएंगे, ये मेरी गारंटी है। अच्छा, तो फिलीफॉर्म एपरेटस क्या करता है, गाइड करता है किसको, पोलन को। मतलब जो पोलन ट्यूब आ रही है उससे बोलेगा आओ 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 इधर आओ इधर आओ, फटाफट। उससे कैसे बोलेगा, प्यार से, बेटा इधर आओ इधर आओ, ये बैठी है कौन, एग सेल। वहाँ पे क्या हो जाएगा, फ्यूजन हो जाएगा, किसका, गेमीट्स का। अब सुनो, हाँ ये तो सर थोड़ा बहुत हमें मतलब समझ, समझ में आ गया आप क्या कहना चाह रहे हो। लाइफ साइकिल में को बता देंगे तो और क्लियर हो जाएगा। ठीक है, अब सुनो, एंजियोस्पर्म के जो मेल गैमेट्स होते हैं, मतलब ये जो पोलन ट्यूब बनी थी, पोलन ट्यूब में कौन बैठे रहते हैं, मेल गैमेट्स। अच्छा सर अब हमें दिखे ही नहीं, अरे भाई साहब देखने वाली बात नहीं है, अभी लाइफ साइकिल में और दिखाऊंगा डिटेल में। तो उसमें क्या होता है, ये जो पोलन ग्रेन के मेल गैमेट्स होते हैं वो कैसे होते हैं, नॉन मोटाइल। नॉन मोटाइल मतलब सर, अरे मतलब फुर्ती नहीं है इनके अंदर, फुर्ती मतलब अरे मतलब मोशन नहीं कर सकते। जैसे हमारी स्पर्म है, हाँ वो बढ़िया पूंछ मटकाते हुए नहीं जाती, हाँ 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 सर जाती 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 है फीमेल जेनिटल ट्रैक्ट में, हाँ हाँ वो फिर कहाँ जाती है सर, फेलोपियन ट्यूब के पास, वहाँ कौन बैठा रहता, ओवम, हाँ जिससे फर्टिलाइजेशन हो जाता था। लेकिन बाबा जो एंजियोस्पर्म है, हाँ इसमें कैसे मेल गैमीट है, नॉन मोटाइल। अच्छा इसलिए भाई साहब इनको पोलन ट्यूब में भर के ला रहे हैं कि इतने होते चलेगा तो क्या होएगा, समझ रहे हो। और इसको गाइड करने के लिए फिलीफॉर्म अपरेटस दे के रखा है कि भैया देखते रहना, हाँ उनको जैसे ही वो पोलन ट्यूब आए फटाफट एक सेल में तुम्हें ट्रांसफर करवाना है मेल गैमीट। अच्छा ठीक है बाबा, अब जो पोलन ट्यूब होती है उसमें दो मेल गैमीट्स होते हैं, ये खैर आपको मैं अभी आगे बताऊंगा, बस याद रखना पोलन ट्यूब में कितने, दो थो मेल गैमीट होते हैं। अच्छा और सुनो, एक फ्यूज जाता है एक्सेल से और एक फ्यूज होता है किससे, पोलर न्यूक्लियाई से, इसको बोलते हैं ट्रिपल फ्यूजन। अच्छा सर ऐसा भी कुछ होता है, अरे बताएंगे, परेशान मत हो। अब सुनो, अब बात आती है डबल फर्टिलाइजेशन या फिर ट्रिपल फ्यूजन की। देखो सबसे पहले इसकी डिस्कवरी, डिस्कवरी मतलब किसने डिस्कवर किया भैया, डिस्कवर किया था नवाज चिन ने। अच्छा अरे शी जिनपिंग नहीं है, ए चाइना वाले नहीं है भाई साहब, श्री जिनपिंग नहीं है, नहीं कोई कोई भैया सोच रहा हो कि वो चाइना वाला, चाइना वाला नहीं है शी जिनपिंग, कौन है, नवाज चिन, ठीक है। किस में डिस्कवर किया था, कौन से प्लांट में, तो याद रखना लिलियम एंड फ्रिटिलेरिया, बस आपको दिमाग में इसको याद रखना, ऐसा नहीं कि सवाल इससे पूछता है, बस थोड़ी जनरल नॉलेज के लिए, समझ रहे हो, ठीक है। अब बात आती है किसकी मेन जो अपन पढ़ने वाले हैं डबल फर्टिलाइजेशन। तो देखो भैया अपन किसको देख रहे थे, डबल फर्टिलाइजेशन को। हाँ सर देखो हमारे पास जो पोलर न्यूक्लियाई था ना, पोलर न्यूक्लियाई सर मतलब, अरे भाई साहब अभी तो दिखाए, ये देखो ये क्या है, पोलर न्यूक्लियाई ओव्यूल के अंदर, हाँ वो सेंट्रल सेल के अंदर नहीं था पोलर न्यूक्लियाई। ये सबसे पहले क्या हो जाते हैं, फ्यूज हो जाते हैं। फ्यूज मतलब, मतलब प्रेम में बन जाते हैं एक दूसरे से। अच्छा तो पोलर न्यूक्लियाई पोलर न्यूक्लियाई क्या होते हैं, फ्यूज होते हैं। अब बाबा ये केमिस्ट्री की रिएक्शन ज़्यादा लग रही है मेरे को, है ना। हाँ तो polar nuclei polar nuclei reaction करेंगे जिससे क्या बनेगा, सेकेंडरी न्यूक्लियस। हाँ सर बहुत बढ़िया सर, बताओ केमिस्ट्री पढ़ा रहे हो, हद करते हो सर, अरे यार। हाँ अब सुनो, सेकेंडरी न्यूक्लियस बन गया, ठीक है। अब ये जो सेकेंडरी न्यूक्लियस बना ये कैसा है, डिप्लॉइड है। हाँ सर ये रिएक्शन करेगा हमारे मेल गैमेट के साथ। वाह सर रिएक्शन कुछ तो ना, पूरी केमिस्ट्री तो ना चल रही, रिएक्शन करवा रहे हो फिर तो अभी सर आप बोलो कि भैया कैटलिस्ट भी होता है, अरे नहीं मजाक कर रहा हूँ, समझो। सेकेंडरी न्यूक्लियस है वो किससे रिएक्शन करेगा, अरे सॉरी किसके मतलब कि, किसके साथ प्रेम में बनेगा, मेल गैमेट के साथ, इसको बोलते हैं। फिर क्या बनेगा, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस। अच्छा जिससे भविष्य में क्या बनेगा, एंडोस्पर्म। क्या बनेगा, एंडोस्पर्म। अब भैया यहाँ से सवाल तुम्हें मिलेगा कहाँ पे, नीट में। भैया जिम्नोस्पर्म जब पढ़ाए थे तो बताए थे, क्या बताए थे कि भैया जो एंडोस्पर्म बनता है एंजियोस्पर्म में वो कैसा होता है, ट्रिप्लॉइड, जबकि जिम्नोस्पर्म में कैसा बनता था, हैप्लॉइड। हाँ सर याद आ गया, ठीक है। अब भैया जो मेल गैमीट और फीमेल गैमीट, हाँ ये मतलब वो सर इनकी होती है सिनगैमी। सिनगैमी मतलब फ्यूजन, समझ लो, पास में आए नज़दीकियाँ, वही मतलब नज़दीकियाँ बढ़ी, दूर दूरियाँ कम हुई, तो हुआ भाई फ्यूजन, जिससे क्या बना, जाइगोट। और जाइगोट कैसा होता है, डिप्लॉइड, जिससे भविष्य में क्या बन जाता है, एम्ब्रियो। ठीक है सर, फिर भविष्य में सीड बनती जाती है, ठीक है। अब सुनो, दो चीज़ें तुम्हें आनी चाहिए, कौन कौन सी, कि भैया जो पोलर न्यूक्लियस थे मिले, जिससे बना secondary nucleus, secondary nucleus male gamete से साथ रिएक्शन करके क्या बना, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस, जिससे भविष्य में क्या बन जाएगा, एंडोस्पर्म। हाँ अब एंडोस्पर्म भैया तुम खा भी सकते हो, मतलब जैसे मान लो प्लांट ने यूज़ नहीं किया, हम्म, तो अपन ले लेते हैं भैया उससे, समझ रहे हो, हाँ हाँ सर समझ रहे हैं। फिर मेल गैमेट और फीमेल गैमेट रिएक्शन कर मतलब फ्यूजन करेंगे, जिससे बनेगा जाइगोट, और फिर जाइगोट से एम्ब्रियो। अब देखो एक चीज़ जो आपको और पता होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ से डायरेक्ट सवाल कभी-कभी पूछ लेता है कि बाबा जो ओव्यूल है ना, हाँ वो हमें क्या बना के देता है, सीड, और जो ओवरी है वो क्या बनाती है, फ्रूट। अच्छा क्लियर है, मतलब ओव्यूल जो हमने अंदर स्ट्रक्चर बना था ना, उससे हमें सीड प्राप्त होती है। जबकि अरे तुम मैंगो देखो, मैंगो देखा है? हाँ सर, आजकल तो उसी का सीज़न चल रहा है, बढ़िया सर, एक गिलास मिल जाए मज़ा आ जाता है, मिल्क शेक। हाँ तो उसमें बाबा जो तुम सीड देखते हो, हाँ वो क्या है, ओव्यूल, ओव्यूल से बनी है, समझ रहे हो। जो ओव्यूल है मतलब जो जैसे मान लो फर्टिलाइजेशन हो गया, हाँ तो जिससे क्या बना ओव्यूल, हाँ सर बना, मतलब सर फर्टिलाइजेशन हुआ तो जिससे ओव्यूल से क्या बन जाएगी, सीड। अच्छा, और जो ओवरी है वो किसमें कन्वर्ट हो गई, फ्रूट में। हाँ सर, मैंगो के, मैंगो को क्या बोलते हैं, ड्रूप फ्लावर, ड्रूप फ्रूट बोलते हैं। ज्ञानी बनना है, अरे ऐसी बात नहीं है, याद रखना, मैंगो को ड्रूप फ्रूट कहते हैं। अच्छा अब देखो थोड़े बहुत सवाल देख लेते हैं। वैसे आप लोग पी वाई क्यू जरूर लगाना, आप जो इलेवेंथ वाले ना वो बाबा तुम क्लास ट्वेल्थ के लगाना, तुम्हारे क्लियर होंगे, मैं लिख के दे रहा हूँ। अच्छा ठीक है, ओनली ANGIOSPERM have है सर, मतलब क्या ANGIOSPERM में क्या देखने को मिलता है सर, सीड देखने को मिलती है, सही सही बात है सर, सीड तो देखने को मिलती है, वस्कुलर टिश्यू भी देखने को मिलता है, फ्रूट, हाँ ये क्या है, देखो जिम्नोस्पर्म पढ़ा, टेरिडोफाइट पढ़ा, ब्रायोफाइट पढ़ा, एल्गी पढ़ा, इनमें क्या फ्रूट देखने को मिल रहा था, नहीं मिल रहा था, किसमें देखने को मिला, ANGIOSPERM में। तो ANGIOSPERM में क्या होता है, फ्रूट, मतलब ऐसी कौन सी चीज़ है जो सिर्फ ANGIOSPERM में मिलती है, वो है फ्रूट, ठीक है। अब बात आती है the number of total nuclei taking part in double fertilization. ये बाबा तुम्हें कोई सब सिंपल सी चीज़ है, देखो कैसे सिंपल सी चीज़ है। देखो सबसे पहले हमने ये पढ़ा, वैसे इसके बिना अपन ट्राई करते हैं, कैसे बिना ट्राई करेंगे। देखो पोलर न्यूक्लियाई थे, हाँ सर थे, कितने थे, दो, हाँ तो दो न्यूक्लियस तो वो हो गए, हाँ सर। फिर क्या हुआ अपना सर वो सर मेल गैमीट आया और फीमेल गैमीट आया, हाँ सर फीमेल गैमीट और फीमेल गैमीट कितने हो गए, एक दो तीन चार, और एक हमारा वो ट्रिप उसका बना होगा सेकेंडरी न्यूक्लियस का। हाँ सर सही कह रहे हो, मतलब जो एंडोस्पर्म नहीं बनेगा ट्रिप्लॉइड, हाँ अरे देखो भैया ये एंडोस्पर्म कैसा बना ट्रिप्लॉइड, हाँ दो न्यूक्लियस के मिलने से, हाँ सर दो न्यूक्लियस के मिलते, दो ये दो न्यूक्लियस मिले जिससे बना सेकेंडरी न्यूक्लियस, सेकेंडरी न्यूक्लियस ने किसके साथ रिएक्शन किए, मेल गैमीट के साथ, मेल गैमीट के साथ फ्यूजन हुआ जिससे बना एंडोस्पर्म, तो तीन न्यूक्लियस तो ये हो गए, हाँ, और एक मेल और फीमेल गैमीट के साथ फ्यूजन किससे बना, कौन, जाइगोट, तो कितने न्यूक्लियस लगे टोटल मतलब फर्टिलाइजेशन प्रोसेस होने में ANGIOSPERM के, कितने, पाँच। तो बाबा नंबर ऑफ टोटल न्यूक्लियस कितने आ गए, पाँच। ये सिंपल सा सवाल था, समझ लो, लेकिन पूछा गया है। अच्छा फिर देखो which of the following nuclei participate in double fertilization. देखो Double_fertilisation सिर्फ किसमें देखने को मिलता है, ANGIOSPERM में, हाँ सर। तो इसमें कौन कौन से न्यूक्लियस पार्टिसिपेट करते हैं सर, एक तो सर वो एग हो जाएगा, हाँ, एक हो जाएगा सर मेल गैमीटोफाइट, हाँ सर, और एक सर वो होता था कौन, सेकेंडरी न्यूक्लियस। तो बाबा आंसर क्या चला जाएगा, ऑल। अब अब यहाँ लिखा है टू मेल न्यूक्लियाई, अरे भैया एक एग के साथ रिएक्शन करेगा मतलब फर्टिलाइजेशन करेगा, और एक से एक किसके साथ मतलब वो फ्यूज होगा सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ, जिससे ट्रिप्लॉइड एंडोस्पर्म मिल जाएगा, समझ गए। अब एक छोटी सी चीज़ और बची है, वो किसकी है, लाइफ साइकिल की, वो हो गया तो लाइफ जिंगल लाला, समझ रहे हो, पूरा अपना Plant kingdom कंप्लीट हो जाएगा सवालों के साथ।
तो भैया ये देखो लास्ट चीज़ हमारे पास क्या है, लाइफ साइकिल ऑफ एंजियोस्पर्म। बहुत सिंपल है बाबा बिल्कुल। अब तो इतनी लाइफ साइकिल पढ़ ली, एल्गी ब्रायोटाइडो, तो ये तो छोट मोट टाइप ही लगनी चाहिए क्योंकि इसमें ज़्यादा कोई दिक्कत है ही नहीं। देखो एंजियोस्पर्म की मेन प्लांट बॉडी कैसी होती है, स्पोरोफिटिक। स्पोरोफिटिक मतलब डिप्लॉइड। लाइफ साइकिल डिप्लॉन्टिक। हाँ सर बताए थे पहले ही, सबसे पहला वीडियो इंट्रोडक्शन में पूरा मैंने बता दिया था खेल लाइफ साइकिल का, क्योंकि वहाँ से सवाल आता है अपन कर नहीं पाते, समझ रहे हो। तो देखो लाइफ साइकिल की बात करें, मेन प्लांट बॉडी कैसी है बाबा, स्पोरोफिटिक। स्पोरोफिटिक, और इसमें कैसे फ्लावर भी देखने को मिलेगा और फ्रूट भी देखने को मिलेगा, किसमें, एंजियोस्पर्म में। हाँ जी, डिप्लॉइड प्लांट मिलेगा, ठीक है। अब इससे क्या बने बाबा, मेल गैमेट और फीमेल गैमेट। कैसे sir male gamete female gamete? अरे ये जो है पेड़ है, हाँ स्पोरोफाइट है, इस पर मेल गैमेट भी होगा और फीमेल गैमेट भी होगा, सही कह रहे हो। हाँ तो मे, मेल गैमेटोफाइट और फीमेल गैमेटोफाइट कैसे, देखो हमारे पास एक फूल है, हाँ सर फूल अच्छा दिखता है ना फूल, हाँ तो फूल में बाबा अपने क्या देखने को मिलता है, वही मेल गैमेटोफाइट और फीमेल गैमेटोफाइट। देखो दिखाते हैं तुम्हें। तो देखो भैया मैं फूल उठा लाया तुम्हारे लिए समझाने के लिए, समझ रहे हो। आज भी खैर डांट तो पिटेगी, चुपचाप फूल ले अपन ऊपर से। तो देखो बाबा ये तुम्हें क्या दिख रहा है, फूल है सर, अच्छा दिख रहा है सर, किसको देने जा रहे हैं? अरे तुम फिर वही बातें करने लगते हो, किसी को नहीं देना। चलो अब देखो ये सर इसकी ओवरी जो है नीचू की तरफ है, समझ रहे हो, ये जो इसकी ओवरी है वो नीचू की तरफ है। हाँ ये जो प्यारे प्यारे से छोटे छोटे से लगे एंथर, जैसी हवा चलती है, देखो जैसी हवा चली, मान लो ये हवा चली, इससे क्या होंगे, एंथर झड़ जाएंगे, पोलन ग्रेन, इसके अंदर क्या बनने होंगे, पोलन ग्रेन, वो ऐसे झड़ जाएंगे और कहाँ चले जाएंगे, दूसरे किसी फ्लावर के पास, और वहाँ कर देंगे फर्टिलाइजेशन। थोड़ा थोड़ा समझ में आया? हाँ सर थोड़ा थोड़ा समझ में आया। तो देखो इसका अपन ने थोड़ा सा डाइसेक्शन किया, अब अपन को थोड़ा और क्लियर समझेगा। देखो ये क्या है नीचे की तरफ, ये देख रहे हो, ये नीचे की तरफ क्या है, ओवरी है। क्या है ये, ये दिख रही वाइट वाइट कलर की, हाँ सर दिख रही है थोड़ी थोड़ी सी, ये अपने पास क्या है, ओवरी, ठीक है। इससे कौन कनेक्टेड है, मेल गैमेटोफाइट। हाँ और ये क्या था, ये मतलब इनको अपन क्या बोलते थे, अरे सर ये जो है फ्लावर है सर अट्रैक्शन के लिए, किसको अट्रैक्शन करने के लिए, अरे सर वो जो नहीं होती बी, बी हाँ हनी बी वगैरह, वही कीट पतंगे, ताकि क्या हो वो आए और अपना नेक्टर लें आके, नेक्टर मतलब वही जो रस चूसते हैं ना वो लोग, और इसी के बीच में ये क्या हो, हवा चले, हाँ तो पॉलन ग्रेन उसकी बॉडी पे गिर जाए, जिससे क्या हो पॉलिनेशन हो जाए। खैर वो क्लास ट्वेल्थ में वीडियो बना हुआ है, अगर अच्छा लगे तो देख लेना जाके पॉलिनेशन की, अगर किसी को आवश्यकता हो, ठीक है। तो अब ये अपने पास एंथर है, ये देखो ये अपने पास क्या है, एंथर, और ये इसकी जो डंडियाँ हैं ये क्या है, फिलामेंट। एंथर, ये जो एंथर है ना, एंथर को मैंने और थोड़ा सा जूम किया तो उसके अंदर क्या होते हैं, स्पोर बनते हैं। स्पोर बनते हैं मतलब माइक्रोस्पोर, जिनको अपन क्या बोलते हैं, पॉलन ग्रेन। अरे ये देख, ये बाबा क्या है, एंथर है, ये जो येलो येलो कलर के आपको दिख रहे हैं, हाँ ये जो येलो येलो कलर के दिख रहे हैं वो क्या है, एंथर है। अच्छा तो एंथर को मैंने जूम किया है, समझ लो, तो एंथर को जूम किया तो उसके अंदर क्या है, माइक्रोस्पोरेंजियम। क्या है, माइक्रोस्पोरेंजियम। इसमें क्या होगा, माइक्रोस्पोर बन रहे होंगे। अच्छा क्या बन रहे होंगे, माइक्रोस्पोर। अब ये जो माइक्रोस्पोर डेवलप हो रहे हैं ना, हम्म, अब तुम्हें खैर इतना तो पता होगा कि जो हमारे पॉलन ग्रेन होता है उसकी बाहर की जो कवरिंग होती है उसको अपन क्या बोलते हैं, स्पोरोपोलेनिन। हाँ सर, और ये जो है हार्डेस्ट होती है, इसको तुम एंजाइम में डिग्रेड कर दो, इसको तुम गर्म पानी में डाल दो, इसको तुम पीएच में एसिडिक कंडीशन में डाल दो, तब भी ये जो वॉल है स्पोरोपोलेनिन की वो गलती नहीं है। मतलब जो मेल गैमेटोफाइट अंदर बैठा हुआ है, मतलब जो मेल गैमेट बैठे हैं अंदर, उनको भी क्या है, पूरी सिक्योरिटी दी जा रही है। अच्छा अब सुनो, अब ये पोलन ग्रेन था, हाँ सर पोलन ग्रेन था, अच्छा था। अब सुनो, अब ए, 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 ये उड़ के आया होगा, मतलब पॉलिनेशन के थ्रू उड़ के आया होगा, या तो हवा से उड़ा होगा, या फिर एनिमल्स इसको लेके आए होंगे। हाँ सर, अब ये किस पे आएगा, फीमेल गैमेटोफाइट के पास। फीमेल गैमेटोफाइट मतलब वो स्टिग्मा पे बैठेगा आके। अब सुनो, मैंने क्या किया, इसको थोड़ा सा और जूम किया ओवरी के अंदर, तो यहाँ पे क्या होती है, मेगा स्पोर मदर सेल होती है। क्या होती है, मेगा स्पोर मदर सेल। जैसे एंथर में कौन था, माइक्रोस्पोरेंजियम, जिससे माइक्रोस्पोर बनना था पोलन ग्रेन, ऐसे ही फीमेल में क्या होता है, मेगा स्पोर मदर सेल होती है। अच्छा, वो क्या बनाती है, हमारी ओव्यूल बनाती है। ओव्यूल मतलब इंटेग्यूमेंटेड मेगा स्पोरेंजिया, पहले भी बताए थे। हाँ, तो ऊपर की तरफ वो सर एंटीपोडल सेल, नीचू की तरफ ये सर दो होती थी सिनर्जिड, एक होती है एग सेल। हाँ, और बीच में कौन होता था, पोलर न्यूक्लियाई। क्लियर हो गया। हाँ, अब देखो मेल गैमेटोफाइट मतलब कि ये अपना कौन आया, माइक्रोस्पोर, मतलब वही पोलन ग्रेन, जिसके ऊपर क्या है कवरिंग, स्पोरोपोलेनिन की। हाँ सर, स्पोरोपोलेनिन की कवरिंग है। और बढ़िया से हवा के झोंके में उड़ते हुए किसके ऊपर बैठ गया के स्टिग्मा के ऊपर। वहाँ इसने क्या किया सर, बढ़िया दिल से खाना खाया। हाँ, स्टाइल से होते हुए ओवरी के रास्ते कहाँ पे आ गया, एग के पास। मतलब वही सिनर्जिस्ट को, सिनर्जिस्ट के पास क्या होते थे, फिलीफॉर्म एपरेटस, वो इसको गाइड कर देंगे कि भैया यहाँ है एग सेल, आ जाओ फटाफट। हाँ समझ गए। अब ये किसके पास आ गया, एग सेल के पास, पॉलन ट्यूब। अब देखो पॉलन ट्यूब में क्या है, ये ये क्या है, गैमीट्स हैं। कौन है, मेल गैमीट्स। हाँ मेल गैमीट्स हैं, जो कि कैसे होते हैं, नॉन मोटाइल, पहले भी बताया। हाँ नॉन मोटाइल होते हैं मेल गैमीट्स। ये भैया इनसे फ्यूज हो गए किससे, एग सेल से, और इनसे क्या बना, जाइगोट। हाँ, इसको अपन क्या बोलते हैं, सिनगैमी। क्या बोलते हैं, सिनगैमी। और जो दूसरा वाला गैमीट होगा, मेल गैमीट, जो किससे रिएक्शन करेगा, पोलर न्यूक्लियाई से, उसको अपन क्या बोलते हैं, ट्रिपल फ्यूजन। हाँ सर, तभी तो बोला double fertilization is a base, मतलब एक गुड कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ angiosperm, समझ रहे हो, स्पेशल फीचर। अच्छा ठीक है, अब इससे क्या होगा, जाइगोट से धीरे धीरे डेवलपमेंट होगा और बन जाएगा कौन, एम्ब्रियो। एम्ब्रियो फिर क्या कर देगा, रेस्ट करेगा। रेस्ट करेगा मतलब थोड़ा आराम करेगा। अच्छा क्यों, क्योंकि इसको सीड हैबिट दिखानी है, सीड हैबिट मतलब सीड बनानी है, तो एम्ब्रियो बढ़िया आराम करेगा। फिर जब भी अपन, जैसे मान लो तुमने आम खाया, हाँ सर आम खाया, अब तुमने आम की गुठली को स्टोर कर लिया दो दिन के लिए, और फिर तुमने बोला कि बाबा चलो आज पार्क में अपन आम का पेड़ लगाते हैं। हाँ तो खैर वो जब तुम सीड लगाओगे तो उसमें बहुत टाइम लगेगा आने में पेड़ को, ये तो तुम लोग जानते ही हो। हाँ तो अपन ने वही सीड को डाल दिया, जिससे क्या हुआ, जो अंदर बैठा था कौन, एम्ब्रि-, वही एम्ब्रियो, वो एकदम जाग हो जाएगा कि भैया चलो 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 हमें भी पेड़ बनना है, एक बड़ा सा पेड़। तो वापस से क्या बन जाएगा, स्पोरोफाइट, मतलब मेन प्लांट बॉडी। तो अब मैं आशा कर रहा हूँ कि आपको <laughs> ये जो मैंने दिखाया इतना प्यारा सा फूल, मतलब ये कौन सा हिबिस्कस ही है ना, हाँ, तो उसको आपको समझ में आया होगा। ये देख कितने प्यारे प्यारे से ये पोलन ग्रेन दिख रहे हैं। हाँ, मतलब देखो किस नेचर ने कितनी अच्छी चीज़ करी यार, सब चीज़ सब लोगों के लिए, और हम लोग सोचते हैं कि कुछ किया ही नहीं, बल्कि नेचर का ही खेल है सब, हम भी नेचर की वजह से ही हैं। चलो खैर जो भी होगा, हाँ, अगर हाँ भाई अपन इधर थे, Plant kingdom अपना कंप्लीट हो गया दिल से। अगले वीडियो में मिलते हैं, जब तक पढ़ाई करो दिल से, और कोई दिक्कत हो तो भैया बताना, अगर समय मिले आपको तो बस पढ़ाई करते रहो। All the very very best.